Samajwadi party के वरिष्ठ नेता swamiprasadmaurya जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, आज ओम प्रकाश राजभर ने एक बड़ा आरोप लगाया है कि आपकी पार्टी में टूट होने जा रही है, तमाम विधायक, कई सांसद मंत्री बनना चाहते हैं, सत्ता का लाभ लेना चाहते हैं, इसलिए वो टूट टूट होने जा रही है उसमें महाराष्ट्र की तरह यहाँ भी।
उनकी चिंता जो है उनको मुबारक हो। Samajwadi party के वो न सलाहकार हैं और न कोई जिम्मेदार पदाधिकारी हैं, इसलिए वो अपनी पार्टी की चिंता करें। Samajwadi party हमेशा मजबूती के साथ सत्ता पक्ष का विरोध कर रही है, विपक्ष की भूमिका निभा रही है और हमारे यहाँ न कोई टूट होने वाली है और न कोई विधायक टूटने वाला है। हवा में तीर चलाने से राजभर जी के मंसूबे कामयाब होने वाले नहीं।
वो इस तरह की बयानबाजियां क्यों कर रहे हैं? आपकी पार्टी को लेकर लगातार akhilesh yadav पे निशाना रहता है कि जब वो आ, सरकार में थे तब पिछड़ों का, दलितों का, अल्पसंख्यकों का सम्मान नहीं किया और अब जो है वो पीडीए की बात कर रहे हैं, वो सम्मान की बात कर रहे हैं विपक्ष में आने के बाद। इस तरह की बयानबाजियां उनकी लगातार चल रही हैं और अब ये टूट वाली बात भी सामने आ रही कि टूटने वाले विधायक बहुत जल्दी टूट जाएंगे।
अब वो हल्की फुल्की बयानबाजी के चलते सुर्खियों में रहने के आदी हैं, इसके सिवाय उनका कोई और मकसद नहीं।
इसका मतलब है कि ओम प्रकाश राजभर सिर्फ लाइमलाइट में बने रहना चाहते हैं, इसलिए बयानबाजी कर रहे हैं।
स्वाभाविक रूप से उनकी आदत में आ गया है कि कैसे मीडिया में रहें, कैसे सुर्खियों में रहें और हर जगह विदूषक होता है, तो राजनीति के वो विदूषक हैं, इसलिए उनकी बात को कोई गंभीरता से लेता नहीं है। वो हवा में बोलते हैं और हवा में उड़ जाता है।
तो ये जो विभिन्न दलों में जा रहे थे, अभी आपके साथ थे तो आप लोग तो बड़ी तारीफें कर रहे थे उस वक्त।
तारीफ तो मैंने कभी नहीं किया, क्योंकि जैसे जैसे लोकसभा का चुनाव नज़दीक आ रहा है, वो भाजपा गठबंधन से ज़्यादा से ज़्यादा सीट हथियाने के लिए, भाजपा को खुश करने के लिए इस प्रकार की बात करने के वादी हो चुके हैं और उनकी आदत में है। कोई कितना भी कहे अपनी आदत से बाज नहीं आएंगे। इसलिए उनकी बात को न हमारी पार्टी गंभीरता से लेती है और न प्रदेश की जनता उसको गंभीरता से लेती है।
सब जानते हैं कि ओम प्रकाश Rajbhar ji BJP की गोदी में खेल रहे हैं।
तो उन्हीं की भाषा बोल रहे हैं, उन्हीं के इशारे पे इस तरह की बयानबाजियां हो रही हैं।
अब कहाँ से बोल रहे हैं, कहाँ से नहीं बोल रहे हैं, ये तो ओम प्रकाश Rajbhar ji खुद जानते होंगे। लेकिन Samajwadi party की सेहत पर उनके इस बयान का कोई मतलब नहीं।
आपके एक साथी हैं गठबंधन के जयंत चौधरी, चर्चा है कि, अ, उनको जो है वो मंत्री बनाया जा सकता है, तो एक दल आपके साथ ऐसे ही अलग हो गया 2024 से पहले। हालांकि विलय की बात चल रही है कि विलय करेंगे तो ही उनको मंत्री बनाया जाएगा और विलय होना भी नामुमकिन है, लेकिन च-, कहीं ना कहीं नज़दीकियां बढ़ी हैं भारतीय जनता पार्टी से आरएलडी की। इधर
बहरहाल चूँकि मुझे पूरा भरोसा है जयंत चौधरी जी अपोजिशन के एक मजबूत स्तंभ है, Samajwadi party गठबंधन में विधानसभा चुनाव में रहे भी हैं। Samajwadi party ने भी गठबंधन धर्म निभाते हुए जयंत चौधरी जी को राज्यसभा में भी भेजा है और हम समझते हैं जयंत चौधरी गठबंधन धर्म निभाएंगे।
एक सवाल ये था कि पिछड़ों की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से लगी हुई है। कल अमित शाह लखनऊ में थे, सोनेलाल पटेल की जयंती मनाई गई और कहा कि अब पिछड़ों को के दम पे या पिछड़ों को एक करके अब की 80 की 80 सीटें UTTAR PRADESH में हम लोग जीतेंगे।
देखिए, अनुप्रिया पटेल जी ने माननीय सोनेलाल पटेल जी के किए किराए पर पानी फेर दिया। सोनेलाल पटेल जी कट्टर बुद्धिस्ट और अम्बेडकरवादी थे। हमेशा मनुवाद, यथास्थितिवाद और भाजपा के खिलाफ संघर्ष करते रहे। पूरा जीवन उन्होंने सड़कों पर संघर्ष के माध्यम से देश के गरीब, कमजोर, दलित, पिछड़े आदि के लिए लगाया। आज भारतीय जनता पार्टी के साथ रहकर अनुप्रिया पटेल जी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ों के खत्म हो रहे आरक्षण पर कभी बोलती नहीं, जुबान नहीं खुलती है।
आज न केवल उन्होंने सोनेलाल पटेल जी के अरमानों का गला घोंटा है, उनके सपनों को तार तार किया है, बल्कि उनके विचारों को भी उन्होंने गिरवी रख करके केवल पिछड़ों के नाम पर घड़ियाली आंसू बहा रही हैं। जहाँ जहाँ भाजपा शासित राज्य हैं, भारतीय संविधान प्रदत्त एससी, एसटी और ओबीसी को जो आरक्षण दिया गया है, लगातार भाजपा सरकार निष्प्रभावी करती जा रही है, कहीं-कहीं शून्य की स्थिति पहुंचा रही है। एक नहीं दर्जनों मेरे पास इसके उदाहरण भी हैं। और अनुप्रिया पटेल जी ये सब जानती हुई भी अगर दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों की आंख में धूल झोंकना चाहती हैं तो दलित आदिवासी पिछड़ा अपने हक, हकूक, सम्मान, स्वाभिमान, हिस्सेदारी के लिए सावधान भी है। वो किसी भी गलत मुगालते का शिकार होने वाला नहीं है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी की उल्टी गिनती की शुरुआत हो चुकी है। जब भी लोकसभा का चुनाव होगा, जिस तरीके से भाजपा शासन में बेतहाशा बेरोजगारी बढ़ी है, देश का नौजवान बेरोजगारी का दंश झेल रहा है, महंगाई की आग में देश की जनता जल रही है, जीएसटी के दुरुपयोग करके लघु एवं मध्यम व्यापारियों से बड़े पैमाने पर धनादोहन किया जा रहा है, साथ ही साथ अराजकता का माहौल है, पूरे प्रदेश में जंगल राज है। जिस देश की राष्ट्रपति जी को भी जाति अपमान का कड़ुआ घूंट पीने के लिए मजबूर होना पड़ता हो, ये देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य है कि सर्वोच्च संवैधानिक पद पर बैठा हुआ राष्ट्रपति भी अपने सम्मान की रक्षा नहीं कर पा रहा है। धर्म जात के नाम पर दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों के साथ न केवल उनका हक छीना जा रहा है, आरक्षण खत्म किया जा रहा है, जानबूझ करके उन्हें तमाम झूठे मुकदमे का शिकार बनाया जा रहा है, जाति धर्म के नाम पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं। और आज़ादी के बाद भाजपा एक ऐसी असफल सरकार है जो राष्ट्रीयकृत प्रतिष्ठानों को, सरकारी विभागों को एक एक करके उद्योगपतियों के हवाले कर रही है। जनता ने सरकार चलाने का जनादेश दिया था, लेकिन भाजपा सरकार सरकार नहीं चला पा रही है, जिसके चलते सरकारी विभाग उद्योगपतियों के हवाले बेच रही है।
जिन सरकारी विभागों में नौजवानों को सरकारी नौकरियां मिलने की उम्मीदें हुआ करती थीं, भाजपा उन नौजवानों की उम्मीदों का गला घोट रही है। और ये भाजपा सरकार देश के सभी बंदरगाह बेच दिए, एयरपोर्ट बेच दिया, एयर इंडिया बेच दिया, सारे रेलवे स्टेशन बेच दिए, कई दर्जन ट्रेनें बेच दी, यहाँ तक कि एलआईसी जैसी बड़ी संस्था बेच दी। तो अभी तो उन्होंने शुरुआत किया है। पूर्व में जो भी सरकारें आई हैं, जिसको ये पानी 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 पे गाली देते हैं, उन सरकारों ने निजी क्षेत्रों का राष्ट्रीयकरण किया है। ये पहली असफल और निकम्मी सरकार है जिसने जनता के विश्वास के साथ विश्वासघात किया और सरकारी संपत्ति सरकारी विभाग को निजी क्षेत्रों में बेचा है। ये पाप किसी और सरकार ने नहीं किया, भाजपा ने किया है। इसलिए अनुप्रिया पटेल जी जानबूझ करके नादान बनती हैं तो हम समझते हैं आने वाले समय में दलित आदिवासी उनको सबक सिखाएंगे, पिछड़े उनको सबक सिखाएंगे और यहाँ तक कि उनका समाज भी उनका साथ छोड़ेगा।
यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात प्रधानमंत्री कर रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होना चाहिए देश में, और Akhilesh yadav जो है वो कह रहे हैं कि इससे सबका नुकसान है, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो। हर दस कदम पे लोगों का चाल चलन, रहने सहने का तरीका, उनकी परंपराएं बदलती हैं। ऐसे में यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध हिंदू भी करेगा।
देखिए, स्वाभाविक रूप से भाजपा सरकार की मंशा साफ नहीं है। उस सामान्य आचार संहिता में क्या-क्या प्रमुख मुद्दे हैं, सार्वजनिक रूप से चर्चा होनी चाहिए। सभी विपक्षी पार्टियों की साथ बैठक करके आपसी सहमति होनी चाहिए। सभी धर्म और पंथ के धर्माचार्यों के साथ भी आपसी सहमति के लिए बात करनी चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं कि हमारा देश विभिन्न पंथों का है, विभिन्न धर्मों का है, विभिन्न संस्कृतियों का है और साथ ही साथ हर क्षेत्र की अलग-अलग अपनी सांस्कृतिक विरासत बचाने के लिए अपने तौर तरीके से उनका रहना सहना है, खाना पीना है, परिधान है। तो स्वाभाविक रूप से इन सब पर विस्तार से चर्चा होनी चाहिए। जब भाजपा सरकार धर्म और जात के बिना पर अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़ों का आरक्षण खत्म कर सकती है, झूठे मुकदमे दर्ज करा सकती है, बुलडोजर चला सकती है, एक धर्म विशेष के अपराधियों का हवाला देकर के उनकी पैतृक संपत्ति को नष्ट कर सकती है, उनको आयातित गुंडों के माध्यम से गोली मरवा सकती है। तो यूसीसी के नाम पर भी भेदभाव न हो, इसलिए बिना आपसी सहमति के अगर सरकार इसको लागू करती है तो स्वाभाविक स्वाभाविक रूप से ये व्यवहारिक रूप से अमली जामा कभी नहीं ले पाएगा। सरकार मनचाहा मनमाना कर सकती है, लेकिन जनता इसको स्वीकार नहीं करेगी। और जैसे भाजपा की विदाई होगी, इनका लागू किया गया कानून भी वापस होगा।
एक सवाल ये था कि 2024 के चुनाव नज़दीक हैं, उससे पहले राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है और कह रहे हैं कि अब तो राम राज आया, मंदिर यहाँ भी बनवा रहे हैं, काशी में भी हमने काम कराया, मथुरा का नंबर है, वहाँ भी काम करवाएंगे। तो क्या लगता है आपको कि क्या यही मुद्दे होंगे भाजपा के इस बार?
पहली बात तो भाजपा सरकार मंदिरों के पंडे पुजारियों पर भी लात मार रही है। काशी विश्वनाथ का मंदिर तो बनाया, सारी व्यवस्था अदानी के हाथों दे दिया। जिस दिन राम मंदिर भी पूरा बन जाएगा उस दिन सारी व्यवस्था अदानी या किसी और पूंजीपति के हाथ में चला जाएगा। तो धार्मिक स्थलों का अपना एक अलग महत्व है। श्रद्धा और भावना से जुड़े हुए धार्मिक स्थल होते हैं। किसी भी धर्म का कोई भी धार्मिक स्थल हो, उसका मुख्य आधार श्रद्धा और उसकी भावना होती है। श्रद्धा और भावना के केंद्र को भी आप उद्योगपतियों के हवाले कर रहे हैं और फिर राम जन्म मंदिर बन जाएगा तो उसमें भाजपा के एहसान क्या है? तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश से बन रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी राम का भी पेटेंट करा करके उनको भी बेचना चाहती है। राम आज के नहीं हैं, हजारों साल से लोग उनका पूजा करते आए हैं, हजारों साल से लोग उनको आराध्य मानते हैं, हजारों हजारों साल से उनके प्रति लोगों का श्रद्धा है, सम्मान है, भावनात्मक लगाव है। तो उसमें भाजपा कहाँ से आ जाती है? ये तो कहते हैं कि जो राम को लाए हैं हम उसको लाएंगे। तो राम को लाए हैं ये कहते हैं, मतलब राम को लाने वाले ठेकेदार बन गए। लोग कहते हैं राम हमें पैदा किए, ये कहते हैं हमने राम को पैदा किया। ये तो उल्टी गंगा बहा रहे हैं। तो ये राम के हितैषी नहीं है, ये तो राम के दुश्मन है। उनको पेटेंट करा करके ये बेचने की फिराक में है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी अभी कर्नाटक में भी बजरंगबली को बेचने की कोशिश की, मुंह की खाई। और भारतीय जनता पार्टी के लोगों को इतना दिमाग खराब है, कहते हैं हनुमान भगवान थोड़ो थे, वो तो गुलाम थे, दास थे, सेवक थे, भगवान तो हमने बनाया। तो ऐसी ओछी बात करने वाले लोग राम को पैदा कर रहे हैं, जबकि मान्यता ये है कि राम आज के नहीं, हजारों साल से लोगों के आस्था के केंद्र रहे हैं।
एक आखिरी सवाल ये था, आज Akhilesh yadav केसीआर से मुलाकात करने के लिए हैदराबाद गए हैं, क्या माना जाए कि जो विपक्षी एकता की बात चल रही थी कहीं ना कहीं विफल होती साबित हो रही है?
अब ये भाजपा और भाजपा समर्थकों के दिल दिमाग में होगा, विपक्षी एकता सकारात्मक दिशा की ओर आगे बढ़ रही है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना swamiprasadmaurya जी को, उन्होंने साफ तौर पर तमाम बातें कही और कहा कि विपक्षी एकता जो है वो सकारात्मकता की ओर आगे बढ़ रही है, इसलिए आने वाले समय में एक विपक्ष मजबूत तौर पर खड़ा होगा और BJP को हराने का काम करेगा। सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।